Hello everybody, the story of my life Helen Keller chapter nine शुरू करते हैं। इस चैप्टर में हेलन हमें अपनी बॉस्टन जर्नी के बारे में बताती है। जब वो बॉस्टन गई थी, उसने 1888 में बॉस्टन की जर्नी की दो साल पहले वो बाल्टीमोर गई थी। लेकिन ये जर्नी, ये यात्रा उसकी पहली वाली जर्नी से काफ़ी अलग थी। बाल्टीमोर जाते वक्त रेल के डिब्बे के सभी पैसेंजर के लिए ये सहानुभूति का पात्र थी और हर एक पैसेंजर उसे खुश करने और उसका मनोरंजन करने का प्रयत्न कर रहा था। वो बॉस्टन अपने पेरेंट्स और अपनी टीचर के साथ जा रही थी। सलीवन रास्ते में दिखने वाली हर चीज़ के बारे में उसे बता रही थी और हेलन उनकी बातों को बड़ी उत्सुकता से सुन रही थी। उसकी प्यारी गुड़िया नैन्सी उसके सामने ही जगह पर उसको रखा गया था। कभी-कभी वो उस गुड़िया को बाहों में उठा लेती थी, पर जनरली वो अपने मन को ये सोचकर बहला लेती थी कि वो गुड़िया सोई हुई थी। जब ट्रेन बॉस्टन स्टेशन पर पहुंची तो हेलन को लगा जैसे कि कोई एंजल स्टोरी, परियों की स्टोरी आकर सचमुच हो गई हो। उसे पर्किंस इंस्टीट्यूट के आ, स्कूल में, मतलब वो इंस्टीट्यूट में एडमिशन दिलाया गया, जहां सारे बच्चे अंधे थे। जल्द ही हेलन ने इंस्टीट्यूट के दूसरे स्टूडेंट से भी दोस्ती कर ली। ये वही विद्यालय था जहां पर लॉरा ब्रिजमैन ने एजुकेशन ली थी, जहां पर वो पढ़ी थी। दूसरे बच्चे भी हेलन की तरह ही बोलते थे और उसके जैसे किताबें पढ़ते थे, इसलिए उसे अपने थॉट को अपने थॉट्स को शेयर करने के लिए ट्रांसलेटर की जरूरत नहीं पड़ती थी। विद्यालय के सभी बच्चे हेलन के प्रति दया और सहानुभूति की फीलिंग्स रखते थे, इसलिए हेलन उनके बीच अपने आप को अजनबी महसूस बिल्कुल नहीं करती थी। दूसरे बच्चे इस बात में लकी थे कि वो सुन सकते थे, जबकि हेलन अंधी होने के साथ साथ बहरी भी थी। अंधे बच्चों के साथ एक दिन बिताने के बाद हेलन को अपने नए एटमॉस्फेयर में पूरा घर जैसा माहौल का एहसास हुआ। अब बॉस्टन ही उसके लिए पूरा संसार था। हेलन ने बंकर की हिल यानी कि बंकर हिल की जर्नी की, जहां उसने हिस्ट्री का पहला चैप्टर पढ़ा। वो सबसे ऊंची जगह पर चढ़ गई जहां से सैनिक नीचे जमीन पर दुश्मनों पर गोलियां चलाते थे। वो एक स्टीम से चलने वाली बोट से प्लाईमाउथ भी गई। ये उसकी पहली समुद्री यात्रा थी और स्टीम से चलने वाली बोट की भी पहली जर्नी थी। लेकिन मशीन की तेज आवाज ने उसे डरा दिया। उसे लगा कि बादल गरज रहे हैं और वो रोने लगी। वहां वो जगह जो उसे सबसे ज्यादा पसंद आई वो थी चट्टान, जहां पर तीर्थ यात्री उतरे थे। एक दयालु सज्जन ने, एक जेंटलमैन ने उसे पिलग्रिम हॉल के प्लाईमाउथ रॉक की अनुकृति दी, उसका एक मॉडल दिया। उसने उस मॉडल को हाथ में लेकर महसूस किया। उसने उसे तीर्थ यात्रियों की अद्भुत वीरता की कहानी याद दिला दी। उसने उन सारे लोगों को सबसे ज्यादा शूरवीर और दयालु व्यक्ति मानकर आदर्श के रूप में याद किया, जिन्होंने अपने साथियों और अपनी आज़ादी के लिए स्ट्रगल किया था, लेकिन उनके साथ जैसा क्रूर व्यवहार हुआ, जैसा खराब बिहेवियर हुआ, उससे उनके शिर, उनके सर शर्म से झुक गए थे। बॉस्टन में हेलन द्वारा बनाए गए दोस्तों में मिस्टर विलियम एंडीकॉट और उनकी बेटी भी थे। उनका बिहेवियर हेलन के साथ अच्छा और बहुत ही काइंड था। हेलन ने उनके सुंदर घर, रोज के गार्डन्स, उनके कुत्ते और घोड़े से रिलेटेड कई बातों की याद की। मिस्टर एंडीकॉट जैसे दयालु और सज्जन व्यक्ति के कारण ही हेलन ने बॉस्टन को काइंड हार्टेड सिटी कहा।